नमस्कार बच्चों, मैं नेलू मैकवार, शाष्की पूरुम आत्मिक साला, हमरा जिलाद्दूर गसिर, राज्य इस्तरी आउनलाइन क्लास, योगी S.C.E.R.T. रायपूर जौरा संचालित हैं, इसमें आप सभी बच्चे और सभी सिक्षकों का यहां पर स्वागत है। आज हम 36 गड़ भारती कप्छा साथ के पार्ट 10 सितारों से आगे, जिसमें की कल्पना चावला के बारे में बताये गया है, उसके बारे में हम जानेंगे। आएए बच्चों, आगे चलते हैं। चली बच्चों, आपको स्क्रीन पर कुछ चित्र फोटो दिख रहे होंगे। आप इन्हें पहचानते हैं, क्या आपने कभी इनको कहीं देखा है या इनके बारे में तीवी में या समाचार पत्र में या अपने पार्टे-पुस्तक के किसी पार्ट में इनके बारे में पढ़ा है या जाना है। बताईए कि आपने कभी देखा है इनके बारे में सुना है यह सभी जो है हमारे भारत की बेटियां है एक अन्मोल रत्न है हमारे भारत के कहीं न कहीं आप सभी ने इनके बारे में कुछ पढ़ा होगा कुछ सुना होगा और इनसे कहीं न कहीं आपने कुछ प्रेणा अवसली ह क्योंकि इन सभी इने अपने अपने छेत्रों में जो है एक खास मुकाम बनाया है अपने होसलों के बदॉलत बताइए आपने क्या कभी इनके बारे में कभी पढ़ा है सुना है कुछ जानते हैं चित्र पहचान पा रहे हैं कौन है बताइए जैसे कि आप देख पा रहे होंग यहां पर मदर टेरेसा भी है, कुछ खिलाडी भी है यहां पर आपने देखा होगा, सानिया मिर्जा है, कुछ राजीती से जुड़ेवे मैलाएं भी है, यहां पर लता मंगेशकर भी है, जो की संगीत की छेत्र से जुड़ी हुई है, कुछ अंत्रिक्ष पर जाने वाले बांते हैं, बच्चों यह हैं अंत्रिच यात्री सुनिता विल्यम्स, भारत की बेटी एक पुरेणा, यह जो है अमेरिका में जन्मी हिंदुस्तानी बेटी नी जो है धर्ती से लेकर अंत्रिच तक में अपना पर्चम लहराया है, अपनी महनत और प्रतिभा और अपने होस के बल पर समुद्री दुनिया में भी इन्होंने अपनी जगह बनाई है, और अंत्रिच में जाने वाली या भारती मुल्की जो है दूसरी महिला है, आईए आगे बढ़ते हैं, बच्चों इसे पहचान पा रहे हैं, आपने कभी देखा होगा, ये है किरंडवेदी, निडर सहासी एवां देश की पहली महिला आईपियस आफिसर किरंडवेदी, संभव, सब कुछ संभव है, कुछ भी असंभव नहीं है, किसी भी लक्ष को हासिल करने के लिए सिर्फ कोशिस करने की जरुरत है, क्या आपने यहां कहीं पर सुना था इसे तो यहां कहना है किरणवेदी का कि जो सब कुछ जो है वहां संभव है कोई भी चीज असंभव नहीं है अगर हमारे हौसले बुलंद है हमारे अंदर उस कारे को करने की कि अपने लच्छ को प्राप्त करने की इच्छा सकती है और आसला है हमारे अंदर तो हम किसी भी चीज को प्राप्त कर सकते हैं हमारे लिए कोई भी चीज असंभाव नहीं है हमें सिर्फ उस लच्छ को पाने के लिए कोसिस करने की आविसक्ता होती है उनके इसी तरह के जो है महान विचारों और जज़बों से ही उन्होंने देश की जो है पहली महिला IPS होने का गौरा उनको हासिल हुआ है किरण बेदी ने ना सिर्फ पुलिस अफसर के तौर पर उन्होंने कैदियों की दसा को सुधारने के अलावा महिला ससक्ती करण के छेत्र में भी उन्होंने विशेश कारे किया आए बच्चों आगे चलते हैं तो बच्चों हम इस पाठ के माध्यम से जिसका नाम है सितारों से आगे जिसे की लेखक मंडल के द्वारा स्रजित किया गया है इसमें हम अंतरिच की परी के नाम से जाने जाने वाली कलपना चाउला के बारे में जानेंगे जो काम लड़के कर सकते हैं वहाँ मैं भी कर सकती हूँ बच्चपन की इस वक्तव को उसने अपना बलिदान देकर साबित किया ठीक है बच्चों कि एक समान सी दुबली पतली सी करनाल हरियाना की बिटिया जो की अपने प्रतिवद्ध साहस और अपने इच्छा सकती और हौसले से इतना कुछ करती रही जो भारत की ही नहीं विश्व की बेटियों में अपनी पहचान कायम कर सकी और माता पिता की चौथी संतान कलपना चाउला जो है बच्चपन से ही नच्छत लोग को घंटों निहारा करती थी और वहाँ एक अंत्रिच यात्री के रूप में स्पेस सटल कोलंबिया में बैट कर जो है अंत्रिच के गुड रहसे खोलने के यात्रा पर थी और इस तरह से वहाँ पर इस कारे को करते हुए, अपने जान को जोखिम में डालते हुए, वहाँ अपने जान वहाँ पर गवाँ बैठी और एक जीवन दितिहास होने वहाँ पर रचाव बच्चों कभी-कभी जो है साधारन साथ दिखने वाले जो व्यक्ति होते हैं, वो भी कुछ असाधारन कारे कर जाते हैं और पूरे विश्व में जो है अपना दाम कमा लेते हैं, कोई नहीं जानता था कि करनाल की यहाँ एक दुबली-पतली जो लड़की है, कभी जो है अंत सरिच के गुड रहसे खोलेगी और भारत का नाम रौसन करेगी, तो इस पार्ट में बच्चों इसी दुबली-पतली लड़की कलपना चावला का जो जीवन इतिहास है, वो हम सभी के लिए कहीं न कहीं आपरेड़ा प्रदान करता है, चलिए बच्चों आगे चलते हैं, बनारसिदा शावला भारत विभाजन के बाद पाकिस्तान से भारत आकर करनाल में बसे थे, सन 1961 में यहीं कलपना का जन्म हुआ था, और उनके पिता का नाम जैसा की यहां पर लिखा हुआ है बनारसिदा शावला यहां कलपना के पिता जी का नाम था, तो कलपना शावला ज जैसे कि बच्चों आप सभी को भी घर में आपके परिवार वाले आपको कहीं न कहीं इसने वाले जो नाम है उससे आपको जरूर पुकारते होंगे, इसी तरह से कलपना को जो है मोंटु कहकर पुकारते थे, सिक्षा के शेतर में जो परीवार है वो बहुत ही काफी आगे था और उनकी सोच हमेसा उची रहती थी मोंटो की जो स्कूली सिक्षा है करनाव के टैगोरबाल निकेतन नुमी थी और गरमी के दिन में राद को खुले आसमान में ताराःड़ों की ओर निहारती थी जैसे बच्चों आप भी कभी कभी आप जो है खुले आस्मान में जब बाहर बैठे होते हैं तो खुले आस्मान की तरह आप क्या करते हैं निहारते हैं और कुछ न कुछ विचार जो है आपके अंदर आ ही जाते हैं तो इस तरह से कलपना चावला भी जब खुले आस्मान में तारागणों को नहारती थी तो वहाँ निहारते नहारते कहां पहुंच जाती थी कल्पना जो है दचछतरलोक में पहुंच जाती थी सायद यही से उसे अंत्रिक्छ यातरा कि आपके अंदर भी बहुत सारी कलपनाये वह जागरित होती है आपके अंदर भी नई नई विचार आते हैं ठीक है बच्चों यहां पर कलपना का अर्थ है नई बाद सोचना या मन की उपज चले आगे चलते हैं जागरुः कि पिता ने अपनी प्यारी बेटी मोंटु की रूची को भाप लिया ठीक है तो इस प्रका से उसके पिता जी की इक्चा तो थी कि कलपना जो हे वो ड़तर या सिख्चक बने बच्चपन में ही जो हैं अपनी बेटी की जो रूची है इक्चा है उसको जान लिया था जब वह आठवी कक्छा में थी तभी उसे उन्होंने पहली उडान कराई थी एंड्रिस की परिच्छा उप्तिरिन करने के बाद कलपना ने इंजिनियरिंग की पढ़ाई सुरू की और इंजिनियरिंग में उसने कौन सा विसाय लिया अंत्रिच का विसाय लिया चंडिगड के पूरवी पंजाब इंजिनिरिंग महाविध्याला में उस समय तर एरोनाटिक विभाग में कम छात्र छात्राइं ही दाखिला लेते थे जैसा कि पच्चों आप सभी जाते हैं कि पहले लड़किया बहुत जादा पढ़ाई के छेत्र में आगे नहीं थी तो उसी प्रकासे जो एरोनाटिक विभाग में जो है लड़किया बहुत ही कम थी छात्राओं का प्रतिसर और भी कम रहता था वहाँ पर और कॉलेज में ही पढ़ते समय कलपना जो है दत्चित होकर दत्चित मतलब एकागर मन से तो दत्चित होकर वहाँ अपना कोड से तो तयार करती ही थी है ना नोटस तयार करती थी और साथ ही कॉलेज में जितने भी गतीवीधिया होते थे क्रिया कलाप होते थे उसमें भी वहाँ पूरे मन से भाग लेती थी और वह हमेशा कहती थी कि जो काम लड़के कर सकते हैं वहां मैं भी कर सकती हूँ और उन्होंने जो यह वाक्य कहा था उसको उन्होंने कर भी दिखाया कलपना को जब एरो नाटिस की डिगरी मिल गई तब उसने अपनी जो आगे की पढ़ाई है वो कहां करने का मन बना लिया अमेरिका में और उसे वहां पर क्या मिल गया दिरे से हुआ और दिसंबर 1983 में उन्होंने उसे विवाह कर लिया चलिए बच्चों आगे देखते हैं कलपना को जब एरो नाटिस की डिगरी मिल गई तब उसने अपने आगे की पढ़ाई अमेरिका में ही करने का मन बनाया और वही पर जो है उसका परिचय जिन पेरे से हुआ और इस तरह से 1983 में दोनों विवाह सुत्र में बन गे विवाह के उपरांद भी कलपना ने अंत्रिच में उन्हें का जो अपना जो अटल घे था उसे बनाए रखा उन्होंने विवाह के उपरांद अपनी जो सिक्षा है उसको छोड़ा नहीं एक दिन उ अध्यम से उसे नासा से समाचार मिला क्या समाचार मिला कि हमें खुसी होगी यदि आप यहां आकर एक अंत्रिच यात्री के रूप में अंत्रिच कारेसाला में भाग लेंगे तो यह जो समय था वहां कलपना के लिए बहुत ही खुसी का समय था और कलपना के लिए यहां ए महुत कम मिलने वाले अब जो है 6 मार्च 1995 से कल्पना का एक वर्षी पार्ठिक्रम प्रारम हुआ प्रसिक्षन के रूप में अब तरह तरह की प्रसिक्षन प्रणालियों के द्वारा इन अंत्रिच यात्रों को तयार करने में कई महिने लग जाते हैं और इस ओधी में जो उत् से पूरी निष्ठा के साथ पुरा किया आगे देखते हैं कि 19 सितमबर 1997 को सत्यासी के अभियान दल के सदस्यों का जो है परिच्छन हुआ इनमें कुछ पुराने अनुभवी सदस्य भी थे और कुछ नए लोग भी थे जैसा कि बच्चों हम भी कहीं प्रसिक्षन में जाते हैं ठीक है तब भी हमारे साथ कुछ पुराने हमारे सहली मित्र होते हैं और कुछ नए भी होते जिनके साथ हम अपने विचार साजह करते हैं कल्पना का यहाँ पहला अभियान था तो उडान से पहले अंत्रिच्यात्री अपने अपने परिजनों से मिले इसके बाद सब एक विस्वकी जो जलक देख पाना एक दैवी कृपा के समान था बच्चों क्या आप कभी ऐसे किसी अंतरिश यार में चड़ने का आपने सोचा है कुछ कलपनाएं आपने की है कि अगर हम अंतरिश में जाएंगे तो हमें वहां से नीचे हमको जो धरती है वो कैसे दिखाई तो यहां यहां जो है 17 दिनों तक अंतरिश में घूमता रहा और अंतरिश यात्री अपने सारे प्रयोग वहां पर करते रहे और अंतरिश यान केनेडी अंतरिश केंत पर उतरा और दर्सक दिर्गा में बैठे अंतरिश यात्रों के परिवार की लोगों ने सकुसल वापस लोटाने पर इश्वर को क्या दिया धन्यवाद दिया जैसे हम किसी तीर थैत्रा पर जाते हैं और हम पूरे तीरत धाम करके जब घर वापस आते हैं तो इस तरह से हमारे परिवार वाले आसपडोस वाले गाउं वाले भी क्या होते हैं फुस होते हैं और हम भी इश्वर का क् दन्यवाद देते हैं तो इसी प्रका से जो अंत्रिच श्यात्री के परिवार की लोग थे उन्होंने भी उसके सब उसल वापस लोटाने पर उश्वर को धन्यवाद दिया चलिए आगे चलते हैं अब इस उडान में उब्रह और कंप्ध depression प्रणाली में कुछ घड़वड़ी आ गई थी इस घड़वड़ी का जो है दोस के बास सबके सामझे रखी और चामने के इस तर्क से सहमत होकर जो जाच दल वहाँ पर आया था उने उसे दोस्मुक्त घोसीत कर दिया और अताथ उसके बाद जो दूसरे अभियान के लिए भी कलपना चाउला को चुना गया दूसरे अभियान की जो तिथी है वो 16 जन्वरी 2003 निश्चित की गई और इस अभियान का म कलपना का जन्म और जीवन जो है समान्य जैसा ही था किन्तु उनकी जो उपलब्धिया है वो असमान्य थी वह हमेशा जो है नए नए जानकारिया जुटाती थी नए नए अनुभाव है वहाँ उसे प्राप्त करती थी और हमेशा नए कारियर नए चमतकार ही हमेशा करना च चाहती थी सारे विश्व के बच्चों के लिए उसका एक ही संदेश था अपने विश्वास के धरातल से आगे बढ़तर चलो तभी असंभाव को संभाव बनाया जा सकता है कल्पना के इसी संदेश को जीवंत रखने के लिए उसके परिवार ने जो है मॉंट्यू फांडेशन के जो वंचित हो जाते हैं उन्हें विश्व विद्याले की सिक्षा प्राप्त करने के लिए सहायता करना चली बच्चों आगे हम देखते हैं कि एक फरवरी 2003 विश्व की जो सभी लोग थे अपने अपने टेलिविजन की सेट पर आखे गड़ाय हुए बैठे वे थे अमेर इंतजार में कलपना चॉला और उसके टीम के साथ जो और भी सदसे गए थे उनके इंतजार में सबकी आखे जो है आकास की ओर टक्टकी लगाये सब देख रहे थे और यहां उसर था कोलंबिया सटल की प्रित्वी पर लोटने का भारत के सभी लोग आतूरता से अधीर होकर टीवी पर बैठे इस द्रिस को देख रहे थे और उनकी आतूरता का कारण था इस अंतरिच अभियान में भारत की बेटी 41 वर्सी कलपना चॉला भी सामिल थी उसके परिवार के लोग तो फ्लोरिडा में ही अपनी बेटी के लोटने के प्रतिच्छा कर रहे थे यहां भारत में उसके नगर करनाल में उसी के विद्याले टैगोर बाल निकेतन के लगभग 306 चात्राएं और उस विद्याले की पूर्व चात्रा कलपना चॉला के इंतजार में जो है सभी क्या कर रहे थे उसका इंतजार कर रहे थे आगे देखते हैं जब तक बच्चों कहा जाता है कि जब तक कोई अभ्यान जो है पूरी तरह से सफल ना हो जाए तब तक अंत्रिक्ष यात्रियों अंत्रिक्ष केंद्र के संचाल को दर्सकों के हिदय में हमेशा जो है धुक-दुकी लगी रहती है और उस दिन भी केप के नेवरल में प्रा प्रवेश के साथ ही कोलंबिया सटल का जो संपर्क है वो अंत्रिक्ष केंद्र से तूट गया था इसलिए सब के दिलों में जो है धै में जो है धुक-दुकी च्छाई हुई थी और सहसा अचानव जो है कुछ मिंटों के बार टेक्सास के ऊपर एक जोरदार धमाका पाता है तब हमें थोड़ी सी कोई हल चल यह धमाका सुनाई देता है वैसे ही वहां पर भी जूरदारे धमाका सुनाई दिया हौश्टन कमान केंद्र में जो है धबराहट फैल गई और एक फरवरी 2003 का वह काला दिन आया जब स्पेस सटल था उसमें सवार साथ जो अंत्रि भारत ने उस दिन अपने जाजवल लिमान नच्छत्र कलपना चाला को खो दिया और संपूर्ण जो है जगा पर पूरे देश में क्या हो गया एक सोग की लहर फैल गई जाजवल लिमान मतलब क्या हुआ बच्छों चमकता हुआ या तेजो मंडिक अब जो है इस घटना के बार समूचे देश में विसेश रुफ से जो है करनाल में चारो तरफ सोग की लहर दोड़ गई पैगोर बाल निकेतन में जो उस्साव होने वाला था कलपना चाला के वापस आने की खुसी में वह जो है एक सोग सभा के रुप में परिवर्थित हो करनाल की यहां विलक्षन बेटी जो है सफलता पूर्वत एक यात्रा तो पूरी कर चुकी थी लेकिन दूसरी यात्रा में वहां दुमली पतली लड़की अपने मधूर मुसकान और रिण संकल्प के साथ अपने सपनों को साकार ना कर पाई कलपना के जीवन की यहां कहानी जो है करनाल से प्रारम हुई और इस तरह से अंत्रिच में समाप्त हुई बच्चों कलपना चावला जिन्होंने कहा था कि जो काम लड़के कर सकते हैं वहां मैं भी कर सकती हूं और उन्होंने ये भी कहा था कि मैं अंत्रिच के लिए ही बनी हूं और हर पल अंत्रिच के लिए ही बिताया है और इसी के लिए मरूंगी तो इसका कथन जो है यहां पर सत्य भी हुआ जिस पका से कलपना चावला ने कहा था कि मैं तो अंत्रिच के लिए ही बनी हूं और मैंने अपना हर पल हर समय जो है अंतरिच में ही बिताया है उसको खोजने के लिए और अंतमी मैं इसके लिए ही मरूँगी मतलब उसका जो सारा जीवन था वो अंतरिच के लिए ही समरपित था तो बच्चों कलपना चावला के वो शब्द जो उन्होंने कहे थे वो क्या हो गए सत्य हो गए कि मैं अंतरिच के लिए ही बनी हूँ हर पल अंतरिच के लिए ही बिताया है और इसी के के लिए मरूंगे तो बच्चे, हम सभी को भी अपने आगे औची भविष्य काो है creation करना चाहिए है नहार् और बच्पन में देखते होंगे कि हम सभी के भी क्या है कुछ अपने सपने होंगे बच्चे बताएえば क्या आप सभी के को अपने लक्ष को पूरा करने की हिम्मत जो है हर किसी के पास नहीं होती है हम सभी जो है समान्य मध्यां वर्गी परिवार या उससे भी अल्प आयवाले परिवार के सदस्य होते हैं तो कहीं न कहीं हमें अपने लक्ष को या अपने जो बनने की इच्छा है चाहत है उसे सबसे बड़ा जो भन है वह हैं सिर्फ हमारी इक्षा सक्ती और विध्या है और यही इक्षा सक्ती और घ्यान कौसल हमें जो है अपने सपनों को आगे बढ़ाने में हमेशा हमारी क्या करता है मदद करता है तो निश्चित ही आप सब में भी कुछ ना कुछ जो है कुछ करने का जजबा होगा आपने नहीं को प्राप्त करने के कुछ सपने देखे होंगे हो सकता है कि आगे चलकर पारिवारी पृष्ट भूमी वा विसम परिस्थितिया जो है लक्ष प्राप्ति के लिए हमारे सामने कोई बड़ी चुनोती खड़ी कर दे ऐसा होता है हमने अपने आसपास या अपने घरों में भी हमने देखा है कि कही न कहीं जब हम हमारा कुछ लक्ष होता है हमारे अंदर कुछ बनने की इच्छा होती है तो कहीं न कहीं हमारे सामने क्या होती है कुछ चुनोतिया सामने खड़ी हो जाती है यदि हम इन चुनोतियों से घबरा कर अपना रास्ता बदलने ऐसा होता है कि जब कुछ परिशानिया होती है तो ह उस परिसानियों के सामने क्या करते हैं अपने गूटने टेक देते हैं और हमारा जो लक्ष है उसको हम वही पर क्या कर देते हैं छोड़ देते हैं तो यदि हम इन चुनोतियों से घबरा कर अपना रास्ता बदल दें अपने लक्ष को बदल दें तो वहां पर हमारे जो सपने कोई भी मूल्य नहीं रह पाता है तो हमारे पाठ्ठी पुस्तत में जो कल्पना चाउला का जो सपना है उनकी उपलद्धी को इसमें बताया गया है और यदि कल्पना चाउला भी है ना अपने सपनों को प्रात्मिक्ता नहीं देती उसको सातार करने में उसे पूरा करने में तो इतनी बड़ी जो है वहाँ एक अंत्रिच परी के रूप में आज नहीं जानी जाती तो प्यारे बच्चों हमें अपने सपने वा लक्ष को प्राप्त करने के लिए कोई विसेस दिन समय आती थी नहीं होती है जो होता है अभी अब और वरतमान होता है इस बात को ध्यान रखेंगे बच्चों इसलिए आप आज से ही अपने जो सपने हैं उसको पूरा करने के लिए सिर्फ और सिर्फ अपने ज्यान को जो है सिख्चक के मार्ग दरसन में अमेशा और निरंतरा बढ़ाते जाएए ज्यान ही सबसे बड़ा वह संसाधन होता है जो आपके हर सपने को क्या करता है पूरा क करता है अगर आपके पास ग्यान ही नहीं है किसी चीश के बारे में आपको विसेवस्तु के बारे में पता ही नहीं है किसी छेत्र के बारे में तो आप उस सपने को पूरा नहीं कर पाएंगे और यहीं ऐसा हमारे पास सस्र है जो आपके लक्ष को निश्चित ही भे देगा तो आईए हम बच्चों हम सभी भी यहा शंकल पले कि ना सिर्फ कलपना चावला अपीतु ऐसे बहुत सारे प्रेविनास रोत हमारे देश से हमारे देश से रहे हैं और और उन्हों ने हमारे देश को गौराण्वित किये हैं तो इनकी भाती ही हमें भी कुछ ऐसा करें जिससे हमें ना सिर्फ हम यह समुदाएं गारवाण्वित हो गर्वयध महसुस करें अपीतु भारत का नाम्भी जो है विष्व में क्या हो अथान 기 Sound कर सकेंfolg चलिए बच्चों, आगे चलते हैं, कुछ अपरची शब्द हैं बच्चों, जिसे आप सभी नोट कर लीजिएगा, कल्पना, नई बाद सोचना मत की उपज, प्रती बद्ध बंधा हुआ और गुण, छिपा हुआ गुप्त, जीवन, जीता जाकता जीवित, और आतूरता उत जाजवल्यमान, चमकता हुआ, तेजो मंडे, घत्चिक, एकाग्रह, मनवाला, और मुराद, कामना, अभिलासा, चलिए, आगे चलते हैं, निहारना, टक लगाकर देखना, ध्यान पूरवत, देखना, जिख्यासू, उस्सू, जिख्यासा करने वाला, उपाधी, पद्वी, और नगण्य, जो गिनने योग्या ना हो, विलीन, ओजल, चलिए बच्चों, आगे चलते हैं, अब है बच्चों, आपके लिए बहुत प्रश्ण, कि कल्पना का अटल धे क्या था, बताए बच्चों क्या था, कल्पना चावला का अटल धे क्या था, बताए अपने विश्वास के धरातल से आगे बढ़कर चलो, तभी असंभाव को संभाव बनाया जा सकता है, यही अगला पुर्शन है कि विस्व में उस समय सोग की लहर क्यों दौड़ गई थी जिस समय सभी लोग जो है कल्पना चाला और जो सदस से और भी सदस थे उसके लौटने का इंतजार कर रहे थे वहां चानक से एक सोग के इसमें कैसे बदल गया बताइए तो कल्पना चाला और कोलंबिया इसपे सटल में सवार सातो अंत्रिच यातियों की वित्यू की खबर सुनकर जो है पूरे विस्व में सोग की लहर दौड़ गई इसमें और भी अन्य प्रशन जो आपके पाट की पीछे में दिये हुए है उसे आप अपने शब्दों में स्व किसे कहते हैं किसे कहते हैं जैसे फूल को हम और क्या क्या कहते हैं किसी कवीता में हमने कुछ दूसरे सब्द सुने होंगे हर जगा फूल सब्द तो उपयोग नहीं होता है फूल को हम किसी कवीता में कहानी में और भी दूसरे सब्द उसके लिए उपयोग किये जाते हैं ज जो समान अर्थ देने वाले शब्द होते हैं, उसे ही हम क्या कहते हैं? पर्यायवाची शब्द कहते हैं. उधारन देखते हैं हम रात, तो रात को हम और किसकी इस नाम से जानते हैं? रात्री, रैन, रजनी, निशा, यामिनी, इसी तरह से प्रिदय, छाती, वक्ष, खीय, उर इस नाम से भी हम इसको जानते हैं. आग, चक्छू, नयन, लोचन, नेत्र, इसी प्रकासे बेटी, तो हम तनूजा, सुता, तनिया, या नंदनी, विद्याले, स्कूल, पाठ साला, अंतरिच्छ, नव, गगन, अंबर, आस्मान, नच्छत्र, सितारा, तारा, तारव, या त इसी प्रकासे आतूरता, अधीरता, जल्दी, सीघरता, अगला क्या है बच्छो, उत्साह, इसे हम और क्या कहेंगे, जोश, उमंग, निर्भीत, भैरहित, नीदर, सहासी, विश्व, जगत, जग, संसार, भाव, इसी प्रकासे अटल, अटल को और हम क्या कह सकते हैं, अचल स्थेर, अडे, और इसी प्रकासे धन्यवार, आभार, शुक्रिया, प्रितग्यता, ज्यापन कर रहा, चलिए बच्छो, आगे चलते हैं, अगला है बच्छो, प्रत्य, इस पार्ट में कुछ प्रत्य वाले शब्दा हैं, उससे हम देख लेते हैं, उससे पहले हम जया लेत हैं कि प्रत्य किसे कहते हैं, बताइए बच्छो, प्रत्य किसे कहते हैं, बताइए, किसे कहते हैं प्रत्य, आप पूरों भी अन्य पाटों में भी प्रत्य पढ़ चुके होंगे, तो वे शब्दान जो किसी सब्द के अंत में जुड़कर नया शब्द बनाता है, कोई विस पीछे जो है अंत में कौन सा प्रत्या लगा रहे हैं ता, तो हमारा जो नया सब्द है वो क्या बना सफलता, इसी प्रका से विसम, विसम के अंत में हमने क्या जोड़ दिया ता, तो नया सब्द क्या बना विशमता, उसी प्रका से प्रतीभा और हमने उसमें कौन सा प्रत्या लगाया वान तो नया सम्त क्या बना हमारा प्रतिभा यसी प्रकाश सव्दों और आ गे हमारा हमने प्रत्या लिया है दार-प्रत्या तो कर जोलब मूल शब्द है और उसके अंध में हमने क्या जोड़ दिया दार क्या बन गया कर जब्देन ह desaprot उसमें हमने प्रत्या लगाया दार तो उसे हम क्या कहेंगे दमदार इसी प्रका से हमने दिया है ई प्रत्या जैसे खांदान और अंध में हमने उसे क्या प्रत्या लगा दिया ई तो क्या हो गया खांदानी हो गया इसी प्रका से उचा जो गूल शब्द है उसमें हमने लगाय प्र Hunt तो इस प्रता से बच्चों आप ऐसे अटयं सब्द भी आप रत्य जोड़कर बना सकते हैं जैसे वान में हम बलवान भी इसी प्रकास अब अगा सब्द का भी निर्माण समत से राच इसेr चलिए बच्चो अब हम आते हैं उफसर्ग की ओर तो जो शब्दान जो है मूल सब्द के आरंभ में मतलब पहले जुड़कर उसके जो अर्थ है उसमें विसेस्ता या कोई परिवर्तन ला देता है उसे हम क्या कहते हैं उफसर्ग कहते हैं उफसर्ग जो है मूल शब्द के पह हमयाला अभीमान ठीक है उसी प्रकास हे है most चब्द ज योग है उसके, पहले Ettमे में क्या लगाया diesem क्या अभी तो इसी तरा से हैs तो क्या बंगे और यह क्या धी कि यृटिक है कि ऐगार यात्री के पहले आप ने क्या लगाया 1974 कि जाएगा और सहयात्री, सासाथ यात्रा करने वाला, ठीक है, इसी प्रकासे योग में हमने क्या कर दिया, सह, उफशर्ग जोडा, तो क्या बन गया हमारा नया शब्द, सहयोग, ठीक है, इसी प्रकासे पुत्र जो है, मुल शब्द है, उसके आगे हमने लगाया, सू, तो क्या बन गया, सू उकन्या इसी प्रकासे और भी नए शब्द बना सकते हैं योजना मूल शब्द है उसके पहले हमने लगाया परी उफसर्द तो क्या बन गया परी योजना ठीक है इसी प्रकासे वार मूल शब्द में हमने लगाया परी तो क्या बन गया परी वार ठीक है इसी प्रकासे मूल श वहां भारत तो इसी प्रकास से आप अन्य मुल शब्द में और अन्य उफसर्व जोड़कर नए शब्द का निद्वाण स्वयम से कर सकते हैं चले वच्चो अंत में अब आपके लिए है एक घ्री कारी है इस त्री सक्ति के रूप में भारत का नाम रोसंकरने वाली नारियों की एक सूची बनाना है आपको और उनमें से दो इस्टी सक्ती के बारे में आपको ब्सक्ष्षा निखना है और इससे आपने विसिस sei आप उसे लिखकर अपने मातविता को भी दिखा सकते हैं और आप अपने विचार भी उनके बारे में व्यक्त कर सकते हैं उसे आपने क्या सिखा और उसे आपको क्या प्रवड़ना मिली ठीक है वच्छों तो उम्मीद करती हूं कि आपने इस पार्ट से कल्पना चावला के इ क्या तो आप भी आपके जो लक्ष है उसे प्राप्ट करने के लिए अपने सकती को बनाये रखेंगे अपने हвалहसले को हमेसा बुलनर रखेंगे ए अपने लक्ष को प्राप्ट करने में आप हमेशा आगे अग्रसर होंगे ऐसा मैं अभीद करती हूं और इसे आपको कहीं न कहीं प्रेड़ना अभाश्य में दिया होगी धन्यवार बच्चों और हम अब आगे की कर्चा में मिलेंगे कि अधाय नहीं कि सर ये मेरा क्लास कर दो कि सुक्राव सब्सक्राण आपक है रगे अपको में अर dollar कि सुन होगी कि ऑी दाना बनने स्वाई नहीं कि अर दोंहे होगी झाल झाल